जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक चलिए, आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद खुद दिखने लगे। कहने का मतलब है अगर आप स्टार्टिंग से ही बोलेंगे कि मेरा मैथ कमजोर है, मेरा इंग्लिश कमजोर है, मेरा Reasoning कमजोर है, मैं पढ़ नहीं सकता, बचपन से कमजोर है, तो आप जिंदगी में जो है वो आगे बढ़ ही नहीं सकते। लेकिन अगर एक बार आप दिमाग में ठान लेंगे कि मेहनत के बलबूते पर आगे अपने सक्सेस को पाया जा सकता है, तो आप अगर एक बार स्टार्टिंग करेंगे ना मेहनत के बलबूते पर, एक महीने के बाद देखेंगे कि जहां एक महीना पहले आप थे उससे बहुत आगे पहुंच चुके हैं और वहां पहुंचने के बाद आपको हल्का हल्का आगे का रास्ता दिखाई दे रहा है। तो यहां पर वही बोल रहा है, जहां तक रास्ता दिखे वहां तक पहुंचो, कम से कम आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद खुद दिखने लगेगा। ठीक है, क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा success key98 पर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है या प्रैक्टिस सेट, ऑनलाइन सेट है, किसी भी एग्जाम का एसएससी, रेलवे या बैंक का, आप वो हमारे एप्लीकेशन success key98 को डाउनलोड करने के बाद गूगल के प्ले स्टोर से एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। 349 वाला पैकेज बाई करेंगे तो एक साल तक के पूरे वैलिडिटी के साथ आपको ये पैकेज दिया जाएगा और हर एक एग्जाम का कम से कम 20 और 25 सेट दिया जाएगा और या और एक साल तक जो जो एग्जाम आएगा वो हर एग्जाम का। ठीक है, और आज कवर करने वाले हैं टोटल तीन दिन के करंट अफेयर 12, 13 और 14 जनवरी के। ठीक है, और आज का जो पहला क्वेश्चन है वो यह है, भारत में विदेशी पर्यटक आगमन जनवरी और नवंबर 2019 में लगभग कितने प्रतिशत तक बढ़ा है? जनवरी से लेकर नवंबर 2019 तक कितने प्रतिशत विदेशी पर्यटक का जो आगमन है वो बढ़ा है, कितने प्रतिशत तक, ये आपको बताना है। और वो बढ़ा है आपका 3.23%। इसको आप राउंड फिगर में बोलेंगे 3% तक, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी। और आपको कुछ दिन पहले मैंने बताया भी था कि पूरे विश्व भर में टूरिज्म के मामले में, पर्यटन के मामले में जो इंडिया है वो कितने स्थान पर है पूरे विश्व भर में, तो वो आ चुका है आपका 34 नंबर स्थान पर, मैंने आपको बताया था। और शीर्ष पर कौन है, तो शीर्ष पर है आपका स्पेन, टॉप पर आपका स्पेन है। और इंडिया का रैंक क्या है टूरिज्म के मामले में, तो वो है आपका 34। क्वेश्चन आप सभी को पानी की तरह क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, 95 पंचानवे हेस्टिंग अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का आयोजन जो है वह कहां पर किया गया था, ये आपको बताना है। और ये किया गया था आपको ऑप्शन नंबर डी इंग्लैंड में, ठीक है। और ये जो प्रतियोगिता है वो जीतने वाले व्यक्ति का नाम क्या है, तो वो है आपका पी मंगेश चंद्रन, ठीक है। फोटो में भी देख पा रहे होंगे चेस के साथ जो है वो पी मंगेश चंद्रन है। और ये प्रतियोगिता जो है वो इंग्लैंड में हुआ है। तो इंग्लैंड का पीएम कौन है, तो वहां के पीएम है आपके बोरिस जॉनसन, कैपिटल लंदन, और वहां पर मुद्रा इस्तेमाल होती है आपका पाउंड स्टर्लिंग, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हवाई फोटोग्राफी और रिमोट सेंसिंग संरक्षण की अनुमति के लिए कौन सा वेबसाइट जो है वो लॉन्च किया गया है? और वेबसाइट का नाम क्या है, तो पहले वेबसाइट का आप नाम सुन लो, वो है आपका W W dot monarch dot N G N C O G dot G O V dot in, ठीक है। ये आपका वेबसाइट है, ठीक है। यहां से आपको परमिशन मिल सकता है। और एक बात, ये उद्घाटन किसने किया है, तो ये उद्घाटन किया गया आपका option number B Rajnath Singh के द्वारा, ठीक है, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉलर ने हाल ही में अपनी रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है? और आप जो भी फुटबॉल में रुचि रखते हैं, फोटो देखने के बाद ही पता चल गया होगा नाम कि कितने स्टार, बड़े स्टार प्लेयर हैं ये। इनका नाम क्या है, Daniel de Rossi, option number आपका सी। और ये कहाँ से खेलते हैं, किस कंट्री से, किस राष्ट्र को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये खेलते हैं आपका जर्म इटली से। और इटली का कैपिटल क्या है, तो वो है आपका रोम। और मुद्रा तो वो है आपका यूरो। और इटली का जो प्रधानमंत्री है उनका नाम क्या है, तो उनका नाम है आपका गाइस्पे कॉन्टे। और ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, ए के 203 राइफल का निर्माण भारत और रूस राइफल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा कहां पर किया जाएगा, यह आपको बताना है। ए के 203 राइफल का जो मैन्युफैक्चर्ड है, जो ये बनेगा, वो बनाया जाएगा India Russian rifle private limited के द्वारा। कहां पर, तो ये बनाया जाएगा आपका लखनऊ, आपका उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के सीएम सभी को पता है योगी आदित्यनाथ, कैपिटल लखनऊ, और गवर्नर कौन है, तो वहां के राज्यपाल है आपके आनंदीबेन पटेल, जो गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड, जिसके सीईओ कौन है, तो जिसके सीईओ है आपके सजल प्रकाश, जो एच ए एल के सीईओ है।
वो किस कंपनी के साथ जो है डील साइन की है जिसमें राज्य द्वारा संचालित एच ए एल द्वारा निर्मित हवाई जहाज पर थ्री डी मुद्रित मुद्रित विमान भागों का उपयोग किया जा सकता है। तो ये डील साइन हुआ है एच ए एल और विप्रो कंपनी के साथ, ऑप्शन नंबर आपका डी। और विप्रो के सीईओ कौन है? तो सभी को पता है अबिडाली नीमचवाला, ठीक है, याद रखना आप सभी। एग्जाम में सीईओ ब्रांड एम्बेसडर से भी क्वेश्चन काफी बार आता है। हालांकि विप्रो के जो सीईओ है इन पर तो क्वेश्चन बहुत बार बन भी चुका है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस बैंक ने क्रेडिट प्रदान करने के लिए महिला उद्यम कल्याण संघ के साथ एक एमओयू पर जो है वो डील साइन किया है, किया गया है, आपको बताना है। तो ये साइन किया गया आपका इंडियन बैंक के साथ, ताकि जितने भी महिलाएं हैं उनको स्ट्रांग बनाया जा सके। अगर वो बिजनेस करना चाहती है तो उनको पैसे से भी यानी क्रेडिट से भी जो है वो हेल्प किया जाएगा। और इसमें जो है आपका वोमेन इंटरप्रेन्योर वेलफेयर एसोसिएशन के साथ जो है डील साइन किया गया है आपका इंडियन बैंक का, ठीक है। और आज का आपका पहला प्रश्न जो है वो यहीं से निकल कर आ रहा है कि इंडियन बैंक के चेयरमैन का नाम क्या है, ये पहला आपको बताना है। दूसरा, इंडियन बैंक का टैगलाइन क्या है। तीसरा, इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ पर है। ये तीन चीज आपको वहां के चेयरमैन, टैगलाइन, हेडक्वार्टर कमेंट कर कर बताना है इंडियन बैंक के बारे में, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड किसने जीता है सिंगिंग की कैटेगरी में, यानी गायन श्रेणी में ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है आपका, आपको पहले मैं बता दूं, इन्होंने 120 लैंग्वेज में जो है वो गाना गाया है। बहुत बड़ा बात है, बहुत बड़ा। और इनका नाम क्या है? सुचेता सतीश, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी। इन्होंने ही जीता है 2019 का ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड, जिन्होंने 120 लैंग्वेज में जो है गाना गाया है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, इसरो ने प्रोजेक्ट नेट्रा के तहत ऑप्टिकल दूरबीन स्थापित करने के लिए किस आईआईटी के साथ जो है वो डील साइन किया है? तो इसरो ने प्रोजेक्ट नेट्रा के तहत ऑप्टिकल दूरबीन स्थापित करने के लिए जो है भारतीय खगोल भौतिक संस्थान के साथ, यानी ऑप्शन नंबर सी के साथ जो है वो डील साइन हुआ है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, डिफेंस एक्सपो 2020 का उद्घाटन पांच पर, पांच फरवरी को पीएम मोदी जी के द्वारा कहां पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका उत्तर प्रदेश में, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी। यहां पर आप देख भी पा रहे होंगे, फोटो में मैंने बना दिया है कि लखनऊ यूपी में होगा 5 से 8 फरवरी के बीच में डिफेंस एक्सपो 2020 का उद्घाटन। अगला क्वेश्चन, हालांकि ये क्वेश्चन मैंने शायद करवा दिया आपको, पंचानवा हेस्टिंग इंटरनेशनल चेस टाइटल जो है आपका पी मगेश चंद्रन ने जीता है, जो आपका कहां पर हुआ है? आपका इंग्लैंड में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि हंस तिलकोस्की किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉलर थे और ये बहुत फेमस गो, गोलकीपर थे जर्मनी के, जिनका चौरासी साल की उम्र में निधन हो गया है। तो यह किस देश से खेलते थे? तो ये खेलते थे आपके जर्मनी, जो जर्मनी के गोलकीपर थे। ठीक है, और जर्मनी का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका बर्लिन, मुद्रा यूरो, और वहां के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो फ्रैंक वाल्टर स्टाइनमेयर। और एक बात, आपको जो फोटो में शख्स दिखाई दे रहे हैं, यही इन्हीं का निधन हुआ है चौरासी साल के वर्ष में, जिनका नाम था हंस तिलकोस्की, जो एक बहुत फेमस गोलकीपर थे जर्मनी फुटबॉल के। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि दृष्टिहीन लोगों के लिए नेविगेशन सुविधा शुरू करने के लिए किस संगठन ने भारतीय रेलवे के साथ सहयोग किया है? तो वो है आपका अनुप्रयास, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है के लग्जिज के पहले सुपर स्पेशलिस्ट बोल सकते हो अस्पताल की आधारशिला किसने रखी है? तो ये रखा है आपका अपने देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है अफ्रीकी फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसने जीता है? और ये जीता है आपका किसने? तो सैडियो मैने ने, ऑप्शन नंबर आपका ए, फोटो में भी आपको दिखाई दे रहे होंगे। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है द नजीम अल बहार, जो ये एक्सरसाइज है इसका आयोजन जो है वो कहां पर किया जाएगा? तो ये इसका आयोजन किया जाएगा आपका गोवा में, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, और एक बात मैं बता दूं, जो ये एक्सरसाइज है आपका नसीम अल बहार, यह एक्सरसाइज ओमान और भारत के बीच में होगा नेवी। ठीक है, यानी जितने भी जो ओमान के नौसेना है और जो इंडिया के नौसेना है, इन दोनों के बीच यह अभ्यास है जिसका नाम दिया गया है नसीम अल बहार एक्सरसाइज। ठीक है, और इंडिया का नेवी, नेवी के बारे में सभी को पता है, लेकिन वहां का नेवी का नाम क्या है? तो रॉयल नेवी ऑफ ओमान। ठीक है, और एक बात कि ओमान का कैपिटल क्या है, तो वो है आपका मस्कैट, मुद्रा ओमानियन रियाल, और वहां के राजा कौन है, तो वो है आपका हैतम बिन तारिक अल सैद, ठीक है। और गोवा में होगा तो गोवा के सीएम कौन है, तो वो है आपके प्रमोद सावंत, कैपिटल पानाजी, और वहां के राज्यपाल कौन है, तो वो है आपके सत्यपाल मलिक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चार अंतरिक्ष यात्रियों के पहले सेट को पहले गगनयान मिशन के लिए कहां पर भेजा जाएगा ट्रेनिंग के लिए, तो यह भेजा जाएगा आपका रसिया में, यानी कि रूस में। और रूस का कैपिटल क्या है, तो वो है आपका मॉस्को, मुद्रा रशियन रबल, और वहां के राष्ट्रपति कौन है, तो व्लादिमीर पुतिन, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, महानेवी कनेक्ट 2020 का जो आपका उद्घाटन है वो कहां पर हुआ है? भारतीय नौसेना अभियान महानौसेना कनेक्ट को कहां पर लॉन्च किया गया है, तो ये किया गया है आपका महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और महाराष्ट्र के सीएम कौन है, तो सभी को पता है उद्धव ठाकरे, ठीक है। और कैपिटल, तो कैपिटल मुंबई राजधानी, और राज्यपाल कौन है वहां के, तो भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने श्रीलंका के पर्यटन के लिए शीर्ष सोर्सिंग बाजार बनाए रखा है? यानी श्रीलंका में टूरिज्म सबसे ज्यादा किस कंट्री के आते हैं, आप ये बोल सकते हो, तो वो है आपका हमारा भारत, ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश के उच्च न्यायालय ने एंकल उपयोग प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा दिया है? यानी अब प्लास्टिक जो है वहां पर नहीं लगाया जाएगा, कहां के उच्च न्यायालय ने, तो वो है आपका बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर सी। और बांग्लादेश के बारे में सभी को पता है, वहां के प्रधानमंत्री कौन है, शेख हसीना, ठीक है। कैपिटल, तो कैपिटल आपका ढाका और मुद्रा वहां का टाका। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस देश के प्रधानमंत्री ने चार दिवसीय कार्य सप्ताह प्रस्तावित किया है? अब उस देश में जो है वो चार दिन ही, जैसे आप सभी को पता है इंडिया में ज्यादा से ज्यादा पांच दिन काम होता है, आ, कम से कम, कम से कम पांच दिन या कम ज्यादा ज्यादा छह दिन, ठीक है, क्योंकि आपको पता है संडे जो है वो छुट्टी रहता है और बहुत जगह बैंक वगैरह में शनिवार को भी छुट्टी दिया जाता है, लेकिन आपको कम से कम पाँच, पाँच दिन तो काम करना ही करना है। लेकिन अब उस कंट्री में कम से कम चार दिन आपको काम करना पड़ेगा, ऐसा प्रस्ताव कहाँ के प्रधानमंत्री ने रखा है, तो वो है आपके ऑप्शन नंबर डी फिनलैंड के, ठीक है। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है, फिनलैंड का मुद्रा यानी करेंसी, वहां कैपिटल और वहां के प्रधानमंत्री का नाम, ये तीन चीज आपको कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जनजातियों को एकजुट करने और भाईचारे को मजबूत करने के लिए कौन सा राज्य जो है वो जोकुतपाई का आयोजन करेगा? और ये करेगा आपका मिजोरम, ऑप्शन नंबर डी। और मिजोरम कैपिटल क्या है? तो ऐजवाल। सीएम तो वो सभी को पता है जोरमथंगा, और कैपिटल तो पीएस श्रीधरन पिल्लाई। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, बक्सा बर्ड फेस्टिवल किस राज्य में शुरू हुआ है? वो हुआ है आपका पश्चिम बंगाल में। और पश्चिम बंगाल के सीएम कौन है? ममता बनर्जी, राज्यपाल जगदीप धनखड़, और कैपिटल तो वो है आपका कोलकाता। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 12, 13 और 14 जनवरी के, और इसका पूरा का पूरा PDF जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा आप सभी success key98 dot in से, या फिर हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। और जाने से पहले बोलूँगा आज के क्लास का टाइमिंग आप सभी देख लेना, ताकि आपका एक भी क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। ठीक है, चलिए।